हेई वेलकम बैक टूर चैनेल दोस्तो आज की इस पीडियों में बात काने वाले हैं हाउ टू सेट अप यो डिवाइस इस फोन को नया खारिदने के बाद या फिर रिसेट करके स्मार्ट ली सेट अप कैसे करें दोस्तो सबसे पहले पावड़न दा भए फोन को बूट काना होगा डिवाइस अन होते ही कुछ इस तरह के इंटरफेस देखने को मिलेगा नेक्स्ट यहां से अपना फोन लेंग्वेज चूस कीजिए यहां पर आपको इंग्लिज से लेकर बहुत सरे इंडियन लेंग्वेज देखने को मिलेगा तो अब अपना भासा सिलेट कर लिजिए नेक्स्ट स्टार्ट बड़न पर टैप करके शुरूआत करेंगे इसके बाद डिवाइस का ट्राम एंड कॉनिशन एग्री करना होगा तो पहले जो दो आप्शन दिख रहा है उस पर टीक लगा के बागे सब छोर दीजिए Easy Setup with Another Device अगर आपने किसी पुराना डिवाइस या टैबलेट से इस डिवाइस में अपडेट किया है तो उसका All Data and Settings इसमें कॉपी कर सकते हैं कोई भी Android डिवाइस, Samsung डिवाइस और iPhone डिवाइस से डेटा कॉपी कर सकते हैं लेकिन फिलर इस डिवाइस को हम मैनुआली Setup करेंगे Choose a Wi-Fi Network अगर आपके घर में Wi-Fi Network available है तो उस Network के साथ अपना फोन connect कर लेना अगर नहीं है तो Skip कीजिए Date and Time अपने अपसेट हो जाते हैं अगर रॉंग टाइम सो हो रहा है तो यहां से चेंज कर सकते हैं Next Google Service दोस्तों इन में से Send Usage and Diagnosed Data Permission आफ कर दिजिए नहीं तो फोन से डिल्ला कारेट करके आपके इंट्रेस्टेट बेसिस पर एर्ज दिखाएगा इसके बाद साथे ट्रांप्स एंड को एकसेट करना है Protect Your Phone या अपना फोन Face Lock, Finger Pin Lock, Pin, Password या पैटन डाल के डिवाइस को सीक्यूर कर सकते हैं तो इसको हम बाद में सेट करेंगे Get Recommended Apps दोस्तों रेकोमेंड़ अप्स में स्मार्ट टूर के अलबा अगा दूसरे कोई आप सायसन में आता है तो उससे टिगमा खाटा देना नई तो फोन वाइफाई से कनेक्ट होती धराद धर फास्तुगी आप इंस्टल कर देगा फोन सेट अप करते समय सिर्फ स्मार्ट टूटर पर ही टिग रहाना चाहिए निक्स्ट समसंग एकाउंट दोस्तो अगर आपके पास पहले से कोई समसंग एकाउंट है तो यहाँ फोन नमबर और इमेल अड़ी डलके साइनिंग कर सकते हैं अगर नहीं है तो फोर्गट पासवाड और डोन्ट अबन एकाउंट पर क्लिक करें यहां से आप एक नया समसंग एकाउंट प्रियेट कर सकते हैं आपके पास जो समसंग एकाउंट था उसका आईडी और पासवाड फोर्गेट करके उसे रिकवर कर सकते हैं दोस्तो फिलल फोन सेटप जाड़ी रखने के लिए सेटप लेटर इन सेटिंग्स पर क्लिक करें Samsung एकॉन जोनने से इन सेफिजेस का लाब उठा सकते हैं इसके बाद स्कीप कीजिए Samsung सेर्बीस यहां जो जो आपसन है उसे बंद कर दीजिए इसके बाद एगरी करें चूज यह डिस्प्रे पेफारेंस आप मुझे कॉमेंट करके बताइए आपको लाइड मोर अच्छा लगते हैं या फोन को डार्क मोन में यूश करना पासन करते हो इसके बाद निक्स्ट करना है यू आर ओल सेटप अल्मोस्ट अपका फोन सेटप हो चुका है अब फिनिस पे टैप करना है एक्स्पिरियंस सैमसंग सार्विस इसके अंदर कुछ हीडन सेटिंग्स ओफ करना पाड़ेगा ग्लैंस ओन सैमसंग में याके यहां सबी सेटिंग्स पे टिक माक खटाके औल पर्मिसन बंग कर दीजिए नहीं तो एड से अब पैरसन हो जाएंगे इसके बाद एपलाई काना है अब स्कीब बटम पे टैप करते ही सिधा होमपेज पर चले जाएंगे दोस्तो हमारा फोन लगबग 90 वास थे टाप हो चुका है आप सीम ट्रे निकल के उसमें सीम कार्ड डाल दीजिए निटोगर्ण में थरा समय लगता है इसके बाद आपके सामने सीम कार्ड मैनेजर का एक पॉप आप आएगा यहां से कॉल, SMS और मोबाल इंटरनेट के लिए सीम 1 और सीम 2 सेट कर सकते है आप बैक आईए वाइफाई कॉलिंग इस ओन जब आपका फोन वाइफाई के साथ कानेक्ट रहेगा निटाक कम जरूने पर भी भाइस कॉल करते वक्त कॉल ड्रॉप नहीं होगा तो इसे ओन रखिए दोस्तो इसके बाद उपर से नोटिफिकेशन पैनल ओपेन करना है फार्स्ट टाइम इंटरनेट कानेक्शन चालू होने के बाद वेल पेपर साइट बीस प्री इंस्टोल सीस्टेम अप्लिकेशन आपड़ होगा उपर में एक नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा गेटिंग यूर फोन डेडी थुरा टाइम लागेगा कॉपी एप्स एंड डेटा यहां डोंट कॉपी पर टैप करना है साइनिंग गोगोल अकाउंट अगर आपके पास गोगोल अकाउंट है तो जीमेल ऐडी और पासवट डालके लोगिन कर दीजिए या तो स्कीप कर सकते हैं गोगोल अकाउंट से साइनिंग करने के बाद नीचे की तरप लोकेशान स्कैनिंग सर्वीज और सेंड यूसेज एंड डियागोन स्टीट अपार्मिशन ओफ करके इसका टरम एंड कॉनिशन एक्सेप्ट कर लेना है प्रोटेक्ट यूर्ट फोन या अपना ही सबसे कोई भी स्क्रीन लॉक सेट कर लेना दोस्तों फिर से नोटिफिकेशन पैनल को ओपेन गारना है इसके बाद कॉम्प्लीट डिवाई सेटाप पर क्लिक करें जबर देस्ति आपको फास्दू कि आप इंस्टोल करने का सायसन दे रहा है गल्दी से भी कॉन्टिवी बटन पर क्लिक ना करें यहां से टिकमा खड़ाके स्कीप कर देना है नोटिफिकेशन बार में प्लेस्टोर से और एक नोटिफिकेशन आएगा से टाप पॉज कुछ कुछ सिस्टेम अप्लिकेशन अभी तक अप्डेट नहीं हुआ है आप और डाइरेक्ट प्लेस्टोर से अप्डेट होगा इस एरो को ओपेन करके युज डिटाप पे टाप करती एप अप्डेट होना शुरू हो जाएगा सब इस एप्डेट होने तक इंटेजर कीजिए तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन पेनल से सब इस सेट अप कॉन्फिड़ों के हाइड हो चुका है आप डिवाइस में जितने सरे ब्लूटू एड फालतु की आप इंस्टल किया हुआ है उसे अनिस्टल करके फूंक एक जाम साप कर दीजिए एप डिवाइन करके इन में से जो जो अप्लिकेशन आपको लगते है कि यह आपका काम का नहीं है उसे अनिस्टल कर सकते हैं और जो अनिस्टल नहीं होगा उसको आप डिजिबेल कर सकते हैं एप्लिकेशन के उपर tap and hold करते ही डिजेबल और अनिस्टल का पप आएगा यहां से एप्लिकेशन रिमूव होता है इससे आपका इंट्रने स्टोरेज भी फ्री होगा और बैटरी लंबे समय तक चलेगा तो इस तरीके से आपने फोन को स्माल लिस सेट अप कर सकते हैं दोस्तो फोन सेट अप के आलबा इस मोडेल का कहीं सारे हीडन सेटिंग्स और पॉडवन डियाटेट वीडियो हमारे चैनल पर आपलोड किया हुआ है आप देख सकते हैं उम्मीद करता हुआ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हैलपूल धाम तो मरे वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया